एक छलने की हेल्प से आप छील सकते हैं ढेरों लहसुन। जी हाँ और इन क्लोथ पिन से आज आपके किचन की ना बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आज इस बॉटल से ना मैं आपके किचन की बहुत एक बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दूँगी। इसी तरह के बहुत इंटरेस्टिंग hacks और tips आज आपके साथ में शेयर करूँगी, जो कि आपके टाइम की बचत करेंगे, आपके पैसे की बचत करेंगे। और आई होप आपको ये वीडियो आज ना बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और लास्ट वाली जो टिप है ना, उसको देखकर ना आप दंग रह जाएँगे और वो स्पेशली आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। तो देखिए, हम सभी के घर में ना इस तरह के छोटे छोटे जार होते हैं, जैसे कि नमकदानी होती है सॉल्ट शेकर भी जिसको बोलते हैं। तो इस तरह के हमारे पास ना इस तरह के जार होते हैं, जिसमें कि हम पेपर वगैरह या नमक वगैरह या फिर हमारे घर में जो चाट मसाला होता है ना, उसको हम इनके अंदर भर देते हैं। तो कई बार क्या होता है कि एक तो जब हम इनमें से निकालते हैं ना, प्रॉपर तरीके से इनके अंदर से वो सब नहीं निकल पाता है, इनके हॉल जो होते हैं ना, उनमें से सही तरीके से वर्क नहीं हो पाता। और दूसरा यह है कि कई बार ना इनके अंदर ना छोटी छोटी गुठलियाँ पड़ जाती हैं। जब वो गुठलियाँ पड़ जाती हैं ना तो उससे क्या होता है कि ये जो है ना प्रॉपर वर्क नहीं कर पाता और इसमें से जो भी सामान होता है ना वो बाहर नहीं निकल पाता। तो मैं यहाँ पर ना आपको एक छोटा सा टिप शेयर करूँगी आपके साथ, जिससे कि आपकी ये प्रॉब्लम ना बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। और जो भी इसके अंदर अगर गुठलियाँ पड़ गई हैं, ऐसा कुछ है, वो प्रॉब्लम तो दूर होगी होगी, साथ ही इसके अंदर से ना बहुत अच्छी तरीके से सामान निकलने लगेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके जार में जो भी सामान है ना आप उसको खाली कर दीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से मैंने इसके अंदर ना चाट मसाला डाला हुआ है। जैसे कि हमें खाने के ऊपर स्प्रिंकल कभी करना पड़ता है, हाफ फ्राई आप बनाते कुछ भी बनाते हैं, तो आपको क्या करना है, जैसे आपने जार को खाली कर लिया, उसके बाद ना आपको इस तरह से छोटे वाले ना जो छोले होते हैं ना वो आपको इसके अंदर डाल देना है। दस बारह आप इसके अंदर डाल दीजिए। आप बड़े भी ले सकते हैं, आप छोटे भी, कोई से भी वाले आप चिक पीस छोला जिसको बोला जाता है ना, वो आप इसके अंदर डाल दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जो भी आपने इसके अंदर सामान डाला हुआ है, चाट मसाला है, नमक है, पेपर है, जो भी है, वो आप इसके अंदर दोबारा से डाल दीजिए। इसे करने से क्या होगा कि जब भी आप इसके अंदर से चाट मसाला निकालेंगे या नमक निकालेंगे, कुछ भी निकालेंगे ना, वो प्रॉपर तरीके से निकलेगा, अच्छे तरीके से निकलेगा, इसके अंदर गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी, इसके अंदर कोई भी मॉइस्चर नहीं आएगा और ये बहुत अच्छे तरीके से वर्क करेगा। तो आई होप आपको आज की जो ये टिप है ना ये पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है ना तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी ये वीडियो डालूँ ना आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। तो आगे जो वीडियो है ना वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। बहुत सारे नए नए hacks और tips मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ। तो वीडियो में आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा, जिससे कि आपको इस वीडियो का प्रॉपर फ़ायदा मिल सके।
तो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप की तरफ़। तो देखिए, आज जो मैं क्लोथ पिन लेकर आई हूँ ना, इनकी हेल्प से ना आज आप अपने किचन के कामों को ना बहुत आसान कर सकते हैं, अपनी लाइफ को आप इजी कर सकते हैं, अपने पैसों की भी बचत कर सकते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से इस क्लोथ पिन की हेल्प से ना आप अपने पैसों की बचत कर पाएँगे। तो देखिए, इस तरह की जो क्लोथ पिन होती है ना, वो हम सभी के घर में होती है। तो हमको इस तरह से क्लोथ पिन ले लेनी है। उसके बाद मेरे पास ये डबल साइडेड टेप, आपको डबल साइडेड टेप लेनी है और डबल साइडेड टेप लेने के बाद ना
तो देखिए जिस साइड से मैं लगा रही हूँ ना, इसी तरह से आपको इस पर लगाना है। दोनों साइड में इस तरह से ना हम डबल साइडेड टेप को लगा लेंगे और लगाने के बाद हमें इस तरह से इसको कट कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने लगा दिया है और अब मैं आपको बताऊँगी कि डबल साइडेड टेप लगाने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है। तो मैंने यहाँ पर लिया है ये सैंड पेपर और जैसे जैसे कि दरवाजों पे हम जंग वगैरह हो जाता है ना, उस, उसको दरवाजों को हम साफ़ करते हैं, वही वाला पेपर है। तो मैंने वो पेपर ले लिया, उस पेपर को मैंने कट करा और जहाँ पर हमने डबल साइडेड टेप लगाई ना, उसके ऊपर हमें इस पेपर को ना इस तरह से लगा देना है।
जिस साइड से यहाँ पर हम साफ़ करते हैं ना, जहाँ से हम इस पर रब करते हैं, उस साइड को हमें अंदर की तरफ़ रखना है और जो इसका कलर वाला पार्ट है ना, उसे हमें बाहर की तरफ़ रखना है इस तरह से। और दोनों ही साइड ना हमें इस तरह से लगा देना, जैसे कि मैं यहाँ पर आपको लगा कर दिखा रही हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर इस सैंड पेपर को लगा दिया। अब मैं आपको बताऊँगी कि इससे मैं क्या करने जा रही हूँ। तो देखिए, हमारे किचन में जो इस तरह के ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि चाकू है, छुरी है या फिर कैंची है, जिस तरह का, जिन चीज़ों का यूज़ हम अपनी सब्जियों को काटने के लिए करते हैं ना, तो उनकी जो शार्पनेस होती है ना, वो अक्सर ख़त्म हो जाती है। तो इसकी हेल्प से ना आप घर बैठे ही बिना पैसे खर्च करे ही ना अपने इन औजारों को ना शार्प कर सकते हैं। इससे बहुत अच्छे तरीके से, बहुत अच्छी तरह से शार्प होता है। मैं यहाँ पर आपको करके भी दिखा रही हूँ और आप देख सकते हैं कि किस तरह से जहाँ पर जिस हिस्से को मैंने इससे शार्प करा है ना, वो किस तरह से ना शार्प होता जा रहा है। जब आप इस टिप को फॉलो करेंगे ना, तब आप खुद हैरान हो जाएँगे कि आपके जो घर की चीजें हैं ना, वो किस तरह से शार्प हो रही हैं। और ये ना बहुत अच्छा वर्क करता है, बिना कोई पैसा खर्च करे। आपके घर में ना इस तरह के पेपर होते नहीं भी होते हैं तो इजीली मार्केट में मिल जाएँगे। और आप इसको एक बार मंगा कर रख लीजिए, ये ना आपके काफी टाइम तक चलेंगे, कई साल तक ये पेपर कहीं नहीं जाने वाला, ये आपके काम आता रहेगा। और आप देखिए हमारी जो छुरी ना कितनी अच्छे तरीके से ना शार्प हो गई, कितनी अच्छी इसमें चमक आ चुकी है। और जब आप इसे कट करेंगे ना, आप खुद हैरान हो जाएँगे। इसी तरह से हमारे घर की जो कैंची होती है ना, कैंची को भी आप इससे शार्प कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने कैंची को शार्प करने के बहुत सारे hacks आपके साथ शेयर करें, बट कुछ लोगों के कमेंट थे कि उन्होंने अच्छे से वर्क नहीं करा। तो आप इसको ट्राई करिए, डेफिनेटली आपको हंड्रेड परसेंट ना इसका रिजल्ट मिलेगा। बहुत अच्छे तरीके से इससे जो हमारी सीजर है ना, वो भी शार्प हो जाएगी और ये नहीं कि हाथों में लग जाएगा, हाथों में लगने का भी इसका कोई डर नहीं है। तो आई होप आपको ये वाला जो मेरा हैक है ना, ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट भी करिएगा और ये भी बताइएगा आप किस जगह से मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं और आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है। अपना
फीडबैक मुझे देना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए सैंड पेपर को भी ना काफ़ी मोटा पेपर होता है, उसको भी कितने अच्छे तरीके से इस कैंची ने जो है ना वो अच्छे से कट कर दिया है। तो आप भी ना इस टिप को फॉलो कर सकते हैं और ना इसके फ़ायदे उठा सकते हैं। और इस तरह से आप इसको एक बार बनाकर रख लेंगे ना, ये आपके ना काफ़ी टाइम तक चलता रहेगा। इस तरह से आप क्लोथ पिन में बनाकर रख लीजिए और आप इसे अपनी किचन में भी कहीं भी रख सकते हैं। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप की तरफ़। तो कई बार क्या होता है, जब हम मार्केट से इस तरह से बहुत सारी क्वांटिटी में सब्ज़ियाँ लेकर आ जाते हैं ना तो कुछ लोगों के घरों में फ्रिज नहीं भी होते हैं और कुछ जगह फ्रिज होते हैं तो वहाँ लाइट की भी प्रॉब्लम होती है, जिससे कि सब्ज़ियाँ जो है ना वो ख़राब होने का डर रहता है। तो मैं आपको ये एक हैक बताऊँगी जिससे कि ना आपकी जो सब्ज़ियाँ ना वो बिना फ्रिज के भी आराम से काफ़ी टाइम तक स्टोर रह सकती हैं। आपको क्या करना है, जब आप इस तरह से खीरे ले आते हैं ना तो आपको क्या करना है, आप को ले लेना है सरसों का तेल और वो ना आपको इस तरह से सारे जितने भी आपके पास खीरे है ना सबके ऊपर इस तरह से लगा लीजिए। सभी खीरों के ऊपर जब आप इस तरह से ऑयल लगा कर रखेंगे ना तो आपके जो खीरे ना वो लॉन्ग टाइम तक बिना फ्रिज के भी सेफ़ रहेंगे और ये बिल्कुल फ्रेश रहेंगे। बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप की तरफ़। तो हम सभी के घर में ना इस तरह के इंची टेप होते हैं, कुछ लोग इसको मेजरिंग टेप भी कहते हैं। तो इस तरह के जो इंची टेप होते हैं ना, ये क्या होता है, जब हम इनका काम कर लेते हैं ना तो ये बहुत बुरी तरह से इस तरह फैल जाते हैं और मैसी हो जाते हैं। तो इनको इसकी इस तरह से हम ऑर्गेनाइज रख सकते हैं, जिससे कि जो हमारी स्पेस की प्रॉब्लम है ना वो भी ना हो और ये इनको भी ना खराब ना हो, क्योंकि जब ये इस तरह से होते हैं ना तो फिर ये इनके खराब होने का भी डर रहता है। तो आपको क्या करना है, ऊपर की साइड आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस इंची टेप के अंदर जो हॉल होता है ना, इसके अंदर आपको इस तरह से इस रबड़ को ले लेना है और इसके अंदर डालना है। और डालने के बाद ना जब आप इस तरह से इस रबड़ को निकालेंगे ना तो इसमें एक नॉट की टाइप से लग जाएगी। अब ये लगाने से ये फ़ायदा होगा कि आपका जो इंची टेप है ना ये आराम से ऑर्गेनाइज हो जाएगा। आप इसको फोल्ड कर दिए और फोल्ड करने के बाद ना जब आप इसको लास्ट वाले सिरे पर इसके आएँगे ना इस तरह से आपको क्या करना है, इस रबड़ से ना इसको अच्छे से इसके ऊपर लपेट देना। इससे क्या होगा कि एक तो बार बार जो आपको रबड़ ढूंढनी है या फिर इसको बांधना ना वो प्रॉब्लम आपकी खत्म हो जाएगी, रबड़ इसी के अंदर फिक्स रहेगी और आप ना आराम से इसको बाँध सकते हैं। अब आप इसको कहीं भी रखिए, ये हिल कहीं भी नहीं जाएगा, ये ना मैसी होगा, ना ये खुलेगा, ना ये खोएगा और ना ही ना ये ख़राब होगा। तो इस तरह से ना आप अपने इंची टेप को ना ऑर्गेनाइज रख सकते हैं। और ये भी नहीं कि बार बार आपको रबड़ ढूंढनी है, फिर इसको बांधने के लिए ना आपको कोई चीज़ ढूंढनी है, रबड़ भी इसके अंदर ही फिक्स रहेगी। तो आई होप आपको ये वाली टिप भी पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो देखिए क्या होता है कि अक्सर ना हम लोग क्या करते हैं कि अदरक और लहसुन जो होता है ना वो डेली हमारे खानों में यूज़ होता है और हम ना उसको इस तरह से पेस्ट बनाकर रख लेते हैं। तो मैं भी इसी तरह से रखती हूँ जिससे कि हमारा जो टाइम है ना वो रोज़ रोज़ पीसने में ख़राब ना हो। तो आप भी इस तरह से इसको पीस कर रख सकते हैं। बट कई बार क्या होता है कि लाइट प्रॉपर ना आने की वजह से या फिर और भी वजह से ना इसके अंदर स्मेल आने लगती है। तो आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा लेना है सरसों का तेल और थोड़ा सा ही लेना है नमक, बहुत थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा क्वान्टिटी में नहीं लेना है। उसके बाद आपको ना इस नमक और जो अदरक और लहसुन का पेस्ट है ना इसके अंदर आप मिला लीजिए और उसके बाद ना अच्छे से इसको आप रख दीजिए। आपका ना अदरक लहसुन बिल्कुल फ्रेश रहेगा, काला भी नहीं पड़ेगा और इसमें से स्मेल भी नहीं आएगी।
जैसे कि आजकल गर्मी आ चुकी है तो रात को क्या होता है, कई बार हमारी जो सिंक है ना, सिंक में से कॉकरोच वगैरह या और भी कोई जो कीड़े पतंगे होते हैं ना, वो हमारी सिंक में से बाहर आ जाते हैं या फिर हमारे सिंक को गंदा करते हैं, हमारे बर्तनों को गंदा करते हैं। तो सबसे पहले आज जब आपका काम निमट जाए, रात को आप अच्छे से इसे वॉश कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक बॉटल ले लेनी है और उसको ना कट कर लेना है इस तरह से, जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको इस बॉटल को कट करके देखा है, आपको सेम इसी तरह से बॉटल को कट करना है। उसके बाद क्या करना है, जब आप बर्तन धो लेते हैं, सिंक साफ कर लेते हैं ना, आपको इस तरह से थोड़ा सा नमक ना अपने सिंक में डाल देना है। चाहे तो आप नमक का पानी भी बना सकते हैं, आप पानी उबाल लीजिए नमक डाल के और फिर उसे बॉटल में रख लीजिए और उसका स्प्रे भी आप कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप नमक भी डाल सकते हैं। उसके बाद जो ये बॉटल है ना हमने काटी, इस तरह से आप रात को ना इस सिंक के ऊपर ना इस तरह से इस बॉटल को रख दीजिए और उसके बाद आप किसी भी हल्के फुल्के वजन से ना इस बॉटल को कवर कर दीजिए। इस तरह से जब आप इसको कवर करके रखेंगे तो आप यकीन करिए कि रात को ना कोई भी कॉकरोच, कोई भी कीड़ा, कोई भी पतंगा आपके सिंक में नहीं आ पाएगा। और हमने इसके अंदर नमक डाला है जिससे कि अगर कोई कीड़ा आएगा भी तो वहीं के वहीं वो मर जाएगा। तो आपको आई होप ये टिप भी पसंद आई होगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। तो अक्सर जैसे कि आजकल गर्मी आ गई ना, तो गर्मियों में क्या होता है कि हमारे बेड पे भी ना चींटियां चढ़ जाती हैं और वो ना हमें रात को ना बहुत ज़्यादा परेशान करती है। तो इसके लिए ना मैं एक छोटा सा हैक आपके साथ शेयर करूंगी। आपको ना आ, अगर आपके पास मास्किंग टेप नहीं है, वैसे तो इसमें मास्किंग टेप का यूज़ किया जाता है, अगर आपके पास मास्किंग टेप नहीं है तो आप इस तरह से डबल साइडेड टेप ले सकते हैं। और जो आपके बेड के पाए हैं ना, यानी कि चारों कोने, उन चारों कोनों में ना नीचे पाए में ना आप इस तरह से टेप लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि चींटियां जो है ना वो आपके बेड पे बिल्कुल भी नहीं चढ़ेंगी, क्योंकि ये ना इनके अंदर बहुत ज्यादा ग्लू होता है और अगर चींटियां चढ़ेंगी तो वो इसी के ऊपर चिपक जाएंगी और वो ऊपर तक नहीं जा पाएंगे। साथ ही साथ आप अपने बेड को ना दीवार से थोड़ा सा हटा कर रखें, दीवार से मिलाकर ना रखें। तो इससे जो आपके बेड पर इस तरह से होता है ना कि गर्मियों में बेड पर बिस्तरों पे चींटियां आ जाती हैं और फिर वो रात को परेशान करती है, तो आपकी ये प्रॉब्लम ना बिल्कुल दूर हो जाएगी। बेड के चारों कोनों पे ना इस तरह से आप मास्किंग टेप लगा लीजिए या फिर आप इस तरह से ये वाली टेप भी लगा सकते हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम ना बिल्कुल दूर हो जाएगी। देखिए इस तरह से अब जो चींटियां है ना वो बिल्कुल भी आपके बेड पर नहीं चढ़ पाएंगी। तो आई होप आपको ये वाला हैक भी पसंद आया होगा। पसंद आया ना तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आज मैं आपको लहसुन छीलने का एक ऐसा तरीका बताऊंगी जिसे देखकर ना आप भी बहुत ज्यादा दंग रह जाएंगे और बहुत इजीली ना आप लहसुन को छील सकते हैं। तो लहसुन छीलने में ना हम सभी को ना बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो सबसे पहले ना आप इस तरह के जो जवे हैं ना इनको छीलने की कोशिश करा करें। आप पूरे का पूरे जो लहसुन होता है ना उसको ना लें, जब भी मार्केट से जाएं तो इस तरह का लहसुन खरीदें। अब आपको क्या करना है, आपको एक छलनी लेनी है और आपको ना सारे लहसुन को ना इस तरह से छलनी के ऊपर डाल देना है और फिर अपने गैस को ना आपको ऑन करना है और इसको ना आपको छलनी को इस तरह से अपने गैस के ऊपर चलाते जाना है। बस चलाते टाइम आपको ध्यान रखना है कि छलनी को आपको एक जगह नहीं रखना है, आपको इसको प्रॉपर हिलाना है और हर तरह से आपको ना इसको हिलाते जाना है।
आप ना खुद हैरान हो जाएँगे जब आप इसको ट्राई करेंगे ना, आपको इसका अमेजिंग रिज़ल्ट मिलेगा। तो देखिए इस तरह से ना मैंने इसको इस तरह से यहाँ पर जला लिया है। तो अंदर से ये नहीं जला, ये सिर्फ़ बाहर से ही यहाँ पर काला हुआ। अब आपको ना इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए छोड़ना है। आप देखिए ठंडा करने के बाद आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से ना इसके जो छिलके हैं ना वो अपने आप उतर रहे हैं। अब उसके बाद अभी भी आपको ना इसको हाथ से नहीं उतारना है, आपको एक इस तरह से कपड़ा ले लेना है। कपड़ा थोड़ा सा आपको हार्ड वाला लेना है। उसके बाद आपको लहसुन रखना है और इस तरह से ना अपने हाथों से ना इस कपड़े को आपको रब करना है। आप ना खुद हैरान हो जाएँगे जब आप इस टिप को फॉलो करेंगे, जब आप इस हैक को आजमाएँगे ना, आप मुझे दुआएँ ज़रूर देंगे। देखिए, आपका जो लहसुन है ना, वो बहुत आसान तरीके से यहाँ पर छिल जाएगा। देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ किस तरह से सारे छिलके ना इसके अलग हो चुके हैं, क्योंकि लहसुन छीलने में ना बहुत ज़्यादा ना ये ताम झाम का काम लगता है और इससे ना आजकल हर कोई ही इस काम को करते हुए ना अलकसाता है, क्योंकि किसी के पास भी इतना टाइम नहीं होता आजकल के टाइम में कि वो बैठकर घंटों तक लहसुन छीले। तो देखिए, इस तरह से जो हमारा लहसुन है ना कितनी आसानी से ना छिल रहा है। सारे इसके जो आप देख सकते हैं छिलके ना वो अपने आप ही अलग हो चुके हैं। तो आप भी जब भी आप लहसुन छीले ना मेरे इस टिप को फॉलो करिएगा और अपना रिजल्ट ना मेरे साथ शेयर ज़रूर करिएगा। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ना लहसुन को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं जलाना है। दो से तीन मिनट के अंदर ही आपका काम हो जाएगा। ये नहीं कि बहुत ज़्यादा गैस इसके अंदर फूकेगी, बहुत अच्छे से आपका काम हो जाएगा। तो देखिए कितने आसान तरीके से ना सारे छिलके इसके उतर रहे हैं। और ये भी नहीं कि हाँ अगर हाथ काले हो गए तो हाथ साफ नहीं होंगे। आप जब हाथ धोएँगे ना तो आपके हाथ हाथ बिल्कुल से साफ हो जाएँगे। अब देखिए मैंने इन सभी लहसुन को ना यहाँ पर पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है और हमारे लहसुन आप देख सकते हैं पानी जो है ना वो भी आपको इसके अंदर से निकलता हुआ दिखाई दे रहा होगा और हमारा जो ये लहसुन ना अंदर से बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। कभी कुछ लोग सोचे कि तो जल गया अंदर से ख़राब हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आपका जो लहसुन है ना अगर आप उसको प्रॉपर तरीके से करेंगे ना तो ये ना ही जलेगा ना ही ये ख़राब होगा। और हमारा जो हाथ है ना वो भी आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से और आराम से क्लीन हो चुका है। तो आपको मेरा ये वाला हैक, ये वाला tips कैसा लगा आप मुझे जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा, मुझे सपोर्ट करिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।